Good afternoon friends, Ritika's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं न्यू रेसिपी के साथ आई हूँ, वो भी लौकी की healthy सब्जी। तो लौकी की कोफ्ते तो सबने खाए होंगे, बट ये अलग टाइप की सब्जी है, वो भी आप अगर बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो उनके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होती है। सबसे पहले मैंने लौकी ली है, बेसन लिया है, प्याज लिया है, हरी मिर्ची ली है, अदरक ली है और बेसिक मसाले हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, जीरा, अजवाइन और ये सब चीज़ें मैंने ली है, चिल्ली फ्लेक्स और बेकिंग पाउडर, ये सब आपको इसमें लगेगा। तो अब मैं आपको कसने के बताती हूँ कि मेरे पास ऐसे कसने वाला है, आपके पास जैसा हो वैसा आप ले सकते हैं। मैं इससे नहीं करूँगी, बिग साइज़ से, मीडियम साइज़ से और सबसे छोटे साइज़ से मैं नहीं करूँगी। तो जो मीडियम साइज़ वाला होता है ना, मैं उससे कसूँगी। तो उससे क्या होएगा कि एकदम लच्छे आपको दिखेंगे। तो अब मैं कसना चालू कर रही हूँ। आप भी इसी तरह से प्रोसेस अगर करेंगे तो ये सब्ज़ी आपको भी बहुत टेस्टी लगेगी और ये अलग एंड यूनिक रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर बनाना, आपको देखना कितनी टेस्टी लगेगी। अब ये सारी मैं ऐसे ही कस दूँगी। ये देखिए मैंने कस दिया है। इसका वाटर अपन नहीं निकालेंगे। हमेशा अपन क्या करते हैं, वाटर इसका रिलीज़ कर देते हैं, हटा देते हैं, पर इसमें नहीं करेंगे। फिर इसके बाद मैं प्याज डाल रही हूँ। प्याज डालने के बाद इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची अगर आपके बच्चे नहीं खाते तो आप अवॉइड कर सकते हैं। हरी मिर्ची डालने के बाद इसमें मैंने अदरक कस दी थी, वो मैंने थोड़ी डाल दी है। उसके बाद मैं इसमें अजवाइन और जीरा दोनों डालूंगी, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और अजवाइन तो ऑलरेडी डाइजेशन के लिए अच्छी होती है, तो आप ज़रूर डालना, स्किप मत करना। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और आगे से आगे मेरे चैनल को फॉलो करना एंड शेयर करना। अब मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। अब इसके बाद मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। धनिया पाउडर डालने के बाद मिर्ची डाल देंगे। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची ली है, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर दीजिए।
उसके बाद मैंने ये इसमें अनार का दाना डाला है, जो सूख जाता है ना, उसके बाद ड्राई अनार का दाना को पीस कर आप इसमें ज़रूर डालना, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसके बाद मैंने इसमें चिल्ली फ्लेक्स डाल दिए हैं। चिल्ली फ्लेक्स डालने के बाद इसमें अपन पिंच भर बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर थोड़ा सा डालेंगे। और पहले अपन बेसन डालेंगे। 4 टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है। अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं कोफ्ते की ही सब्जी बना रही हूँ लौकी के, पर मैं लौकी के कोफ्ते की सब्जी बिल्कुल नहीं बना रही। अब आगे से आगे आप मेरी रेसिपी देखते रहिए, फिर आप बताना कि आप इस रेसिपी को क्या नाम देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हाथ से ही आप मिक्स करिए जिससे सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिए हैं, सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मिक्स करने के बाद आप देखिए इस तरह से की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। उसके बाद अपन इसमें नमक डालेंगे। नमक सबसे एंड में डालेंगे, इस बात का ध्यान रखना क्योंकि नमक पानी रिलीज़ करता है। नमक टेस्ट अकॉर्डिंग डालेंगे। नमक डालकर भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये मेरे खमन बनाने की ट्रे है। आपके पास जिसमें आप खमन बनाते हैं या नॉर्मल प्लेट में भी आप इसको कर सकते हैं। पहले मैंने ऑयल लगा दिया है इसमें, अच्छे से मैं ऑयल को फैला दूंगी ब्रश की सहायता से, जिससे जो अपन सब्जी बना रहे हैं ना वो ईज़िली अच्छे से स्टीम हो जाएगी। अब आपको पता चला होगा ना कि मैं क्या बनाने वाली हूँ, विदाउट ऑयल है ना। ऑयल भी इसमें मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी, एकदम हेल्दी पर्पज़ से ये सब्ज़ी बनेगी। और लौकी तो वैसे ही हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। अब इसमें मैंने बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर जो भी आपके पास अवेलेबल हो, पिंच भर आपको, चुटकी भर आप इसमें डाल दीजिए, ज़्यादा आपको नहीं डालना है। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद मैं खमन वाली ट्रे में इसको डाल दूँगी।
आपको रेसिपी कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट कर कर बताना मुझे, और अगर आपको मेरी रेसिपी में कुछ प्रॉब्लम लगती है तो वो भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए, जिससे मैं आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व कर पाऊँ और मुझे मेरी मिस्टेक्स भी पता चले। ये देखिए मैंने प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है और अच्छे से मैं इसको फैला दूँगी। सारी तरह आप स्प्रेड कर देंगे, सारी तरह अच्छे से जमा देंगे इसको। और फिर आप इसको मैंने स्टीम के लिए ऑलरेडी पैन चढ़ा दिया है और मैं उसमें इसको स्टीम कर दूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऑलरेडी बॉईल कर रखा है। पानी बॉईल करने के बाद आप इसमें वो जो आपने ट्रे खमन वाली ट्रे आपने लगाई थी बैटर डालकर, वो आप इसमें डाल दीजिए और ढक दीजिए और 15 मिनट तक इसको इसी तरह से पकने दीजिए। ये देखिए 15 मिनट्स तक आप इसको पकने दीजिए। 15 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम चेक करेंगे। आप चाकू डालकर या स्टिक डालकर आप चेक कर सकते हैं। अगर चिपक रहा है तो अभी आपको 5 मिनट्स और लगेंगे। ये देखिए चिपक रहा है। मैं और जगह से भी चेक कर कर देखती हूँ, नहीं हुआ है। इस बात का ध्यान रखना। तो मैं वापस ढककर 5 मिनट तक और इसको रखूँगी। ये देखिए 5 मिनट्स तक अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैंने इसको टर्न कर दिया है प्लेट में। आपको इसी तरह से टर्न कर देना है। ये देखिए एकदम से आ गया है, ये बाहर निकल जाएगा। ठंडा होने देना, मैंने ठंडा होने नहीं दिया, मैंने जल्दी से इंस्टेंट काट दिया क्योंकि मुझे रेसिपी शूट करनी थी। बट आप ज़रूर इसको ठंडा कर कर काटेंगे तो बहुत अच्छे से इजीली कट जाएगा और अच्छे से आपका शेप भी आ जाएगा। आपको जो जिस शेप में आपको कटिंग करना है उस शेप में आप कटिंग कर सकते हैं। गरम गरम कटिंग करने से क्या होता है, सारा बिखर जाता है, इस बात का आप ध्यान देना। ये देखिए मैंने कटिंग कर दिया है। अब मैं इसको साइड में रख दूँगी।
अब सब्जी की इंग्रेडिएंट की तरफ चलेंगे। तो मैंने 2 प्याज लिए हैं, 2 टमाटर लिए हैं, दही लिया है और अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है। अब इन सबको अपन पेस्ट बना लेंगे, प्याज को और टमाटर को दोनों को। ये देखिए दोनों को मैंने पीस लिया है, टमाटर भी मैंने पीस लिया है, प्याज भी मैंने पीस लिया और कर्ड और लहसुन और अदरक का तो ऑलरेडी मेरे पास पेस्ट रखा था। अब मैंने पैन चढ़ाया है, पैन में मैंने जीरा डाला और हींग डाला और उसके बाद मैंने प्याज डाल दिया। प्याज को अच्छे से भून लेना है। प्याज को अच्छे से भूनने के बाद इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो सिर्फ अदरक का ही पेस्ट आप इसमें डाल दीजिए। अब अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो Please Like कीजिए। ये देखिए मैंने दोनों अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है और इसको भुनने के लिए रख दिया है। अब इसमें अपन हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें अपन मिर्ची पाउडर डालेंगे। मिर्ची पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसाले को जब तक भूनेंगे जब तक इसमें ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। आप जितना अच्छा भूनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। और आप मेरी रेसिपी कहाँ कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। और आप नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। ये मसाला जब तक पक रहा है इसको पकने देंगे। अब ये देखिए तेल ऑलरेडी ऊपर आ चुका है, मसाला अच्छे से भुन चुका है। <clears throat> अब इसमें टमाटर डालने के बाद इसमें तुरंत अपन टमाटर को अच्छे से पकाएंगे और इसमें अपन धनिया पाउडर भी डाल देंगे जो अपन ने नहीं डाला है। देखो टमाटर को अच्छे से मिक्स करूंगी और टमाटर के जस्ट तुरंत बाद मैं इसमें दही भी डाल दूंगी। दही भी आपको एक ही डायरेक्शन में घुमाना है और टमाटर के साथ दही भी पक जाएगा। अब मैंने धनिया पाउडर डाल दिया इसमें।
टमाटर और दही मैंने दोनों साथ में डाल दिए हैं और इसके बाद इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग और अच्छे से मिक्स कर कर अब इसको टमाटर, दही और मसालों को अच्छे से पकने देंगे और ढक लगा देंगे। और अगर आपको लग रहा है कि पानी थोड़ा कम है तो आप इसमें पानी भी आप डाल सकते हैं, जिससे आपके मसाले ना जले। अब मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया इनको। अब मैं इसको ढक लगाकर पकने दूँगी। 5 मिनट्स तक ढक लगाकर पकने दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया था और ये देखिए कितनी अच्छी तरी ऊपर आ चुकी है। इस मीन्स आपका मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है और अच्छे से भुना है। और दही तो मैंने ऑलरेडी डाल ही दिया था। अगर अब आपको पानी कम लग रहा है तो थोड़ा पानी आप और डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा पानी और डाल दिया है। अब इसमें भी आप उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद जो आपने पीसेस किए थे लौकी के, वो आप इसमें डाल देंगे। पर इस बात का ध्यान रखना, जब आप सर्व करें तभी आप वो डालना। एक बॉईल के बाद आपकी सब्ज़ी पूरी रेडी हो जाएगी। मैं आपको सर्व कर कर बताऊंगी कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ कमेंट करना ना भूलना। और ये एकदम healthy रेसिपी है, आपके बच्चे भी बहुत अच्छे से खाएंगे और उनको अलग तरह की रेसिपी भी मिलेगी। और अलग-अलग तरह से अगर आप बनाते हैं तो बच्चे ज़रूर खाते हैं, इस बात का आप ध्यान देना। ये देखिए आपको सब्ज़ी कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट कर कर मुझे बताना। और नेक्स्ट रेसिपी आप मेरी कौन सी देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। आप इसको चपाती या पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितनी टेस्टी बनी है। आप ज़रूर इस रेसिपी को बनाने की कोशिश करना। ये स्टेप फॉलो करेंगे तो आपकी सब्ज़ी भी इसी तरह से बनेगी। अगर आपको अच्छा लगा हो तो please like and share and comment करना ना भूलना। मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। एंजॉय।